हेलो गाइज आईदी जबिशिक सो गाइज आर्ट्यू के 5th और 7th semester के में बेक के examination चोवीज फेवरीटी से कंड़क्ट होने जा रहे है जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताये था कि जो आर्ट्यू की 16 फेवरी डेट ती कि एक्जामिनेशन की वह बढ़कर चोवीज हो गई है तो उसके अकोडिंग अब टाइम टेविल भी आ चुका है तो उस टाइम टेविल को थोड़ा देखते हैं और उसमें जो अब शेशन से किस किस सेशन का एक्साम वह देख तो तो सिंपली आर्ट्यू की ओफिशल वेबसाइट र्ट्यू डूट एस डूट इन पर आगए और ताइम टेविल लेगना है तो तो ताइम टेविल पर क्लिक कीजिए बिटेप और भी आर्टेक्ट के लिए ठीक बी आर यह है यह पूरा टाइम टेविल तो यह आप देख लीजिए का मैं इसमें बता देता हूं कि किन किन इस्टूडेंट के लिए है तो मैंने सिंपली पीडिया पर रिपेर की इसके लिए तो गाइज यह टाइम टेग्विल वह चार केटिग्री में डिवाइड है ठीक है उनमें से फस्ट केटिग्री में है फेक्सम के मर्सी बेक स्टुटेंट जिनका एंडॉल्मेंट 2012 में हुआ था ठीक है क्योंकि 2012 से पहले जो एक्जामिनेशन है मर्सी बेक के वह हो चुके हैं तब स्टुडेंट पूछतेते की उनका 14 वाले बेचेस का कब होगा तो जिनका एंडॉल्मेंट 2012-13 से लेकर 1670 तक रेगुलर स्टुडेंट का हुआ है उनका यह एक्जामिनेशन है और लिब के वो स्टुडेंट जिनका एंडॉल्मेंट तो जोजाट तेरा 14 से लेकर 17 18 त में हुआ है और जो रेगुलर स्टुडेंट 12-13 से लेकर 16 17 तक के और लीब के जो तेरा 14 से लेकर 17 18 तक में एंडॉल्में थे उन्हें स्टुडेंट का यह एक्जाम है ठीक है और यह दोनों ही पर्स्ट और सेकंड दोनों ही 24 सब्री 2021 से स्टार्ट होंगे और 10 मार्स तक च 17 18 में हुआ है फूर फ़र्स सेमस्टर के लिए ठीक है तो उनका यह एक्जाम है और जो लीब के इस्टुडेंट है उनका एंडॉल्मेंट 2018-2019 में हुआ है तो उनका ये एक्जाम और इनका एक्जाम 24 मार्स तक चलेगा ठीक है और वर्ट केटेग्री की बात करें तो 7 समस्टर के मैं उनके वाल इस्टुटेंट है जिनका एंडल्में 2017-2018 में वो फस्ट समस्टर के लिए हुआ था और लेव के बुश्टुलें ये एक कि जो एक्जाम है वो सो इनके जो एक्जाम है वो 24 से लेकर एक मार्च तक चलेंगे ठीक है तो गाइस ये चिंजिन का टाइम टे बिलाया है उनका मैंने बता दिया है ठीक है सभी इंपोल्मेशन और ये दिए कोई डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं तो थै